तो अगर आप Windows 7 यूज करते हैं और आप Windows 7 से Windows 10 में upgrade करना चाहते हैं, वो, वो भी बिल्कुल फ्री में, साथ ही आप अपना computer का डाटा लॉस नहीं करना चाहते हैं, तो आज की इस वीडियो में हम लोग आपको वही बताएंगे कि कैसे आप बिना किसी पेन ड्राइव के, बिना किसी बूटेबल टूल के आप कैसे Windows 7 से Windows 10 में upgrade कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो जो भी प्रोसेस आपको फॉलो करना है हम इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बता दिया है, कोई भी स्टेप आप स्किप मत कीजिए। अगर Windows 7 से Windows 10 में जाने में कोई भी आपको एरर आ रहा है तो उस एरर का भी सॉल्यूशन हम इस वीडियो में बताएंगे, क्योंकि इस वीडियो में हम आप लोगों के साथ दो मेथड बताए हैं, जो दो मेथड से आप अपने Windows 7 से Windows 10 में upgrade कर सकते हैं। दोनों में से जो भी मेथड आपके computer में काम कर रहा है आप उस मेथड को फॉलो करके upgrade कर लीजिएगा। बाकी चलिए वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाते हैं। Windows 7 से Windows 10 में upgrade करने के लिए सबसे पहले आपको कोई भी एक ब्राउज़र खोल लेना है और ब्राउज़र में जाकर आपको Search करना है Windows 10 ISO file. तो आपके सामने इस टाइप से एक वेबसाइट खुल जाएगा, मैं आपको दिखा रहा हूँ। अगर आप Search करेंगे Windows 10 ISO file तो आपके सामने इस टाइप से लोगो आ जाएगा, मतलब पेज आ जाएगा। आपको सिंपल सा सबसे पहला रिजल्ट पे क्लिक कर देना है। तो आपके सामने क्रिएट Windows 10 इंस्टॉलेशन मीडिया, ये आपके सामने एक पेज खुल जाएगा। तो सबसे पहला जो मेथड है, आप Windows 7 से Windows 10 में upgrade करने के लिए डाउनलोड नाउ बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक टूल डाउनलोड हो जाएगा। तो इस टाइप से जो है एक टूल है, मीडिया क्रिएशन टूल। तो ये हम लोगों ने ऑलरेडी डाउनलोड किया है। जब भी आप ये डाउनलोड करेंगे तो उसके बाद राइट क्लिक करेंगे, उसके बाद रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पर क्लिक कर देंगे, तो उसके बाद येस कर देंगे। तो आपके computer में इस टाइप से एक सॉफ्टवेयर ओपन होगा, मतलब सेटअप फाइल रेडी होगा। अगर आपके computer में ये सेटअप फाइल काम नहीं कर रहा है, कोई एरर मैसेज आ रहा है, तो आपको जो मैं सेकंड मेथड बताऊंगा वो आपको फॉलो करना है। तो ये दोनों जो मेथड है, दोनों मेथड ही आप अप्लाई करके चेक कर सकते हैं। जो आपके computer में काम करे आप उसको फॉलो करना। तो इस टाइप से ये ऑप्शन आएगा। ये मेथड उन लोगों के लिए है जिसके पीसी में ये मेथड काम करेगा उसके लिए, तो वो इसको फॉलो कर सकते हैं। एक्सेप्ट बटन पर क्लिक कर देंगे, getting a few thing ready. आपको वेट करना है, आपके इंटरनेट के ऊपर निर्भर करेगा कि ये कितना टाइम लेगा। जब ये रेडी हो जाएगा तब आपके सामने दो मेथड आएगा, एक upgrade करने का और एक जो है कि मीडिया क्रिएशन टूल से, मतलब आप ISO file डाउनलोड करके बूटेबल पेन ड्राइव बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं upgrade this PC now. अगर आपको upgrade करना है Windows 7 से Windows 10 में तो आपको सिंपल सा इसको आपको इधर से सिलेक्ट करना है। अगर आप किसी दूसरे पीसी के लिए बनाना चाहते हैं तो आप इधर से जो है बूटेबल पेन ड्राइव बना सकते हैं। लेकिन अगर आपको अपना डेटा लॉस नहीं करना है, आपको सीधा सिंपल क्लीन एक Windows 7 से 10 में upgrade करना है, तो आप इस ऑप्शन को चूज करना, उसके बाद नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना। अभी आपका विंडोज़ जो 10 है ये डाउनलोड होगा आपके सिस्टम में। डाउनलोड होने में तो टाइम लगेगा ही और आपको डेटा भी लगेगा। इसका जो फाइल है आपके computer में जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम install है, मतलब Windows 7 में, वो आप एक बार चेक कर लेना। आपको सीधा राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में जाना है। तो आप देख सकते हैं मेरा 64 बिट है Windows 7 का। तो अगर आपको Windows 7 का 4 बिट है, मतलब 64 बिट है, तो उसका जो फाइल साइज़ है वो लगभग पाँच जी बी से ज़्यादा है। और अगर आपका 32 बिट है तो वो जो है कि आपका लगभग जो फोर जी बी है, ठीक है। तो उस हिसाब से टाइम लगेगा, ये ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा और ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा इस टाइप से।
अब अगर आपके computer में ये जो मेथड है ये काम नहीं कर रहा है, कोई एरर आ रहा है, तो आपको अभी जो मेथड हम बताएंगे वो आपको फॉलो करना है, ठीक है। तो इसको मिनिमाइज कर देते हैं, ये प्रोसेस चलने देते हैं। आगे जाकर दोनों का ही प्रोसेस सेम ही है, तो हम लोग वो एक में कवर कर लेंगे। अभी जिनके प्रॉब्लम आ रहा है, एरर आ रहा है, वो कैसे इसको फिक्स करेंगे वो दिखा रहे हैं, ठीक है। तो इसके लिए आप सिंपल सा सेम ब्राउज़र में जाएंगे। सेम ब्राउज़र में जाकर आपको इसी डाउनलोड पेज पर ही आना है। आने के बाद आपको ऊपर जो है ब्राउज़र के ऊपर थ्री लाइन पर क्लिक करना है। मैं एज ब्राउज़र में दिखा रहा हूँ, आपका गूगल क्रोम ब्राउज़र में भी सेम प्रोसेस ही है, ठीक है। तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है उधर, उसके बाद आपको इधर से मोड टूल, उसके बाद डेवलपर टूल्स पर क्लिक कर देना है। नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा नेटवर्क, तो इसके ऊपर आप नेटवर्क जो कंडीशन ऑप्शन एक ऑप्शन होगा, इसका आपको क्लिक कर देना होगा। यूज़र एजेंट को आपको इसको अनचेक करना होगा। इधर से आप एंड्रॉयड 4.2 जो ऑप्शन है इसको आपको चूज कर लेना होगा। उसके बाद आपको सिंपल सा इसको क्लोज करके राइट क्लिक करके रिलोड या फिर रिफ्रेश बटन पर क्लिक कर देना होगा। तो आप देख सकते हैं रिलोड होने के बाद आपके सामने कुछ इस टाइप से खुल जाएगा। अब ये जो इधर जो डाउनलोड नाउ बटन था वो हट गया है और नीचे आपको जो है कि एक आईएसओ डाउनलोड करने का पेज खुल गया है। इधर से आपको सिलेक्ट एडिशन को चूज करना है, विंडोज़ 10 मल्टी एडिशन, उसके बाद कन्फर्म, उसके बाद इस टाइप से कुछ रिक्वेस्ट भेजेगा सर्वर में। उसके बाद आपके सामने सेकंड पेज आ जाएगा। इधर से आपको जो है लैंग्वेज चूज करना है, तो लैंग्वेज आप इंग्लिश, यूनाइटेड स्टेट या फिर इंटरनेशनल चूज कर लेना। उसके बाद कन्फर्म कर देना। कंफर्म करने के बाद फिर से रिक्वेस्ट भेजेगा, आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। वेट करने के बाद आपके सामने और एक पेज आ जाएगा। इधर से आपको जो है कि अपना जो है वर्जन डाउनलोड करना है। तो इधर आपको एक बात चीज़ देख लेना है कि आपका जो windows 7 है ये कौन सा वर्जन है, windows 7 का 32 बिट है या फिर 64 बिट है। जो भी आपका है आपको उस हिसाब से आईएसओ फाइल डाउनलोड करना है। वो चेक करने के लिए राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज में जाएंगे। उसके बाद आप इधर से चेक कर सकते हैं सिस्टम टाइप मेरा 64 बिट है। अगर आपका 32 बिट है तो आपको उधर से ही इधर से जो आईएसओ फाइल है, सॉरी, आपको इधर से 32 बिट डाउनलोड करना है। जो भी आपका है वो आप डाउनलोड कर लेंगे। तो मेरे computer में ऑलरेडी मैंने आईएसओ फाइल डाउनलोड कर लिया है, आप देख सकते हैं ये मेरा आईएसओ फाइल है। इस जगह आपको आईएसओ फाइल देखने को मिल रहा है। तो ये आईएसओ फाइल को सिंपल सा हम लोगों ने इस जगह कॉपी कर लिया है। तो ये मेरा है 64 बिट का आईएसओ फाइल। अब आपको क्या करना है, और एक सॉफ्टवेयर चाहिए होगा। windows 7 में आईएसओ फाइल माउंट करने के लिए, ओपन करने के लिए कोई टूल इनबिल्ड नहीं है, जो जैसे कि windows 10 में या फिर 11 में देखने को मिलता है। तो आपको एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है windows 7 में आईएसओ फाइल को माउंट करने के लिए। तो इसके लिए आपको फिर से ब्राउज़र में जाना होगा और एक और एक वेबसाइट है, इस वेबसाइट पर आपको जाना होगा, या फिर आप गूगल में जाकर Search करेंगे windows 7 का ISO file, Windows 7 ISO file mount, तो आपके सामने एक जो पहला रिजल्ट आएगा उस पर ही आना है, या फिर ये हम लोग डायरेक्ट लिंक आपको दे देंगे। इसके ऊपर आपको आने के बाद इधर आपको डाउनलोड पेज आएगा, कुछ इस टाइप से आपको पेज मिलेगा सबसे पहले होम पेज में। उसके बाद आपको इस पर डाउनलोड बटन पर क्लिक कर देना होगा। डाउनलोड बटन पर क्लिक करते ही ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो जाएगा। अब आपको ये लोकेशन मिल जाएगा, सॉफ्टवेयर डाउनलोड का लोकेशन में जाना है। उसके बाद आपको इसके ऊपर राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पर क्लिक कर देना है। उसके बाद येस कर देना है। अब आपके सामने इस टाइप से ये सॉफ्टवेयर आ जाएगा। आप इस टाइप से इंस्टॉल कर लेंगे इंस्टॉल बटन पर क्लिक करके, तो ये सॉफ्टवेयर ऑलरेडी ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जाएगा, इंस्टॉलेशन कंप्लीट। तो इसको आप मिनिमाइज कर देंगे।
उसके बाद आपको सिंपल सा आ, क्या करना है, अब आपको ISO File के ऊपर जाना है। ISO File के ऊपर जाने के बाद राइट क्लिक करना है। उसके बाद इधर से आपको select drive later and mount, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। और इसके बाद आपको इस जगह कोई भी चेंजेस नहीं करना है, सिंपल सा जो भी है आपको रखकर ओके कर देना है। तो इससे क्या होगा, आपके सामने एक ऑटो प्ले खुल जाएगा और आपका एक जो है ड्राइव क्रिएट, सीडी ड्राइव इस जगह आपका क्रिएट हो जाएगा, ठीक है, ISO File का। तो आप देख सकते हैं इस जगह आपको क्रिएट हो चुका है और आपको इसका जो फाइल साइज है वो भी देखने को मिल रहा है, लगभग पाँच जी बी से ज़्यादा है क्योंकि ये सिक्सटी फोर बीट है, ठीक है। अगर आपके computer में इस टाइप से ऑटो प्ले ओपन नहीं हो रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, इसके ऊपर राइट क्लिक कर सकते हैं, उसको ओपन कर सकते हैं, उसके बाद सेटअप फाइल में क्लिक कर सकते हैं या फिर इसके ऊपर डबल टैप कर सकते हैं। तो इस टाइप से आपके सामने जो है कि ये खुल जाएगा। आप देख सकते हैं ये विंडोज़ का लोडिंग आ चुका है। अब आपके सामने इस टाइप से ये खुल गया। तो install windows 10 तो आपके सामने ये आ गया है। अगर आपके computer में ये जो प्रोसेस है ये प्रोसेस काम नहीं कर रहा है, जो डाउनलोड टूल का अगर काम नहीं कर रहा है तो आप इस प्रोसेस को फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो वो भी मैं चलने देता हूँ क्योंकि दोनों का प्रोसेस सेम ही है। अब आपको I want to पर क्लिक कर देना है, उसके बाद नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है। अब थोड़ा बहुत अपडेट चेक करेगा कि आपके computer में कोई अपडेट अगर होगा, मतलब Windows 10 का लेटेस्ट कोई अपडेट आया होगा तो वो ऑटोमेटिकली इधर अपडेट हो जाएगा और आपको आगे का प्रोसेस आपको मतलब दे देगा। तो हम लोग क्या करते हैं, दोनों में से किसी एक को पॉज कर देते हैं। तो इसका कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि अभी जो मैं प्रोसेस बताऊंगा दोनों में सेम प्रोसेस ही आपको फॉलो करना है, ठीक है। तो हम लोग इसको क्लोज कर देते हैं या फिर मिनिमाइज इसको क्लोज कर देते हैं। तो क्लोज करने के बाद ये चेकिंग कर रहा है पीसी, क्योंकि अगर आप डाउनलोड टूल में टूल से करते हैं तो भी आपको यही प्रोसेस फॉलो करना है। आप जो प्रोसेस है ये सेम टू सेम ही है, ठीक है। ये जो की वगैरह है ये सेम टू सेम दोनों का ही सेम प्रोसेस है। तो जो भी प्रोसेस आपके computer में काम कर रहा है आपको वो प्रोसेस फॉलो करना है। डाउनलोड टूल में काम कर रहा है, कोई एरर नहीं आ रहा है तो उस प्रोसेस को फॉलो करना है। अगर डाउनलोड टूल में आपका कोई एरर आ रहा है तो आपको ये जो ISO File डाउनलोड करने के करके जो प्रोसेस है इसको फॉलो करना है, ठीक है। आप दोनों में से किसी एक को यूज कर लेना। अब आपको इधर प्रोडक्ट की डालना है, तो हम लोग प्रोडक्ट की भी माइक्रोसॉफ्ट के ऑफिशियल वेबसाइट से ही निकालेंगे। तो आपको सिंपल सा इस वेबसाइट पर आना होगा, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसके आने के बाद ये जो के एम सी है, के एम एस की मैनेजमेंट सर्विस है, क्लाइंट एक्टिवेशन एंड प्रोडक्ट की, इस वेबसाइट पर आना होगा। नीचे आपको थोड़ा स्क्रॉल करना होगा तो इधर आप देख सकते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम एडिशन विंडोज़ 11 और 10 के लिए प्रो वर्जन के लिए यही एक की है। तो इस की को आपको कॉपी कर लेना होगा। की को कॉपी करने के बाद आपको सिंपल सा इस वेबसाइट पर इधर आना होगा और इधर आपको पेस्ट कर देना होगा, ठीक है। तो ये प्रोडक्ट की ऐड हो चुका है। अब आपको नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना होगा। इधर आपको एक नोटिस दे रहा है टर्म एंड कंडीशन का, इधर से आपको जो है कि एक्सेप्ट कर लेना होगा। उसके बाद make sure your getting rating update, तो अभी थोड़ा बहुत आपको वेट करना होगा, अपडेट चेक करेगा और आपको आगे का स्टेप ये आपको जो है आपको फॉलो करना है और इधर से सब कुछ ऑटोमेटिकली हो जाता है, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं होता है और ना ही आपको कोई फॉर्मेट डिस्क फॉर्मेट करने की ज़रूरत है। ऑटोमेटिकली ये जो है कि अपडेट क्लीन होने के बाद आपके computer में ये Windows 10 जो है वो इंस्टॉल हो जाएगा। तो हम लोग थोड़ा वेट करेंगे, वेट करने के बाद हंड्रेड परसेंट प्रोसेस हो चुका है। अभी ये जो है देख सकते हैं ये इंस्टॉल हो रहा है, मतलब रेडी हो रहा है इंस्टॉल होने के लिए, तो थोड़ा बहुत टाइम आपको देना पड़ेगा। अब आपके सामने कुछ अगर इस टाइप से ऑप्शन आता है तो आप इधर से ओके कर देंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं रेडी टू इंस्टॉल बटन आ चुका है, install Windows 10 pro, keep personal file and apps, ठीक है। तो आपका जो है कि पर्सनल फाइल एंड ऐप्स जितने भी इंस्टॉल है आपके Windows 7 में वो रह जाएगा, डिलीट नहीं होगा। तो अगर आपको कुछ चेंजेस करना है, चेंज हॉट टू कीप, इसके ऊपर क्लिक करके चेंजेस वगैरह कर सकते हैं। उसके बाद आपको इंस्टॉल बटन पर क्लिक कर देना होगा। अब आप देख सकते हैं Install Windows 10 मतलब अभी इंस्टॉल हो रहा है और आपको थोड़ा बहुत वेट करना पड़ेगा। ये प्रोसेस होने में थोड़ा बहुत टाइम लगेगा, लगभग सौ परसेंट होने तक आपको वेट करना है। जब ये हंड्रेड परसेंट हो जाएगा तब आपका जो है कि Windows 10 आपको देखने को मिल जाएगा। तो सारा सारे प्रोसेस रीस्टार्ट होने के बाद आपके सामने इस टाइप से विंडोज़ जो 7 था वो 10 में कन्वर्ट हो चुका है। आप देख सकते हैं ज़्यादा कुछ आपको प्रोसेस फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है। रीस्टार्ट होने के बाद ऑटोमेटिकली आपके सामने इस टाइप से स्क्रीन आ जाएगा, ठीक है। तो अभी तक देख सकते हैं जो भी मेरा फाइल था, मेरा डेस्कटॉप में ये फाइल था Windows 10 का, मतलब ISO file था, वो वही जगह है, डिलीट नहीं हुआ है। मेरा एज ब्राउज़र था वही है, और जितने भी चेंजेस हुआ है वो अंदर के अंदर हो चुका है, कोई भी फाइल डिलीट नहीं हुआ है। सारा सारा फाइल आप देख सकते हैं जहाँ जहाँ था, जो भी सॉफ्टवेयर था वही है, आपका कोई भी डेटा इधर से रिमूव नहीं हुआ है। तो यही था एक प्रोसेस, जिस प्रोसेस को फॉलो करके आप इजीली अपने Windows 7 से Windows 10 में अपग्रेड कर सकते हैं विदाउट एनी Data Loss। तो ये जो दोनों मेथड था, कौन सा मेथड आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया, कौन सा पसंद मतलब मेथड आपके computer में काम किया, कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना और लाइक भी कर देना। आज के लिए इतना ही, thanks.